इन तीन वर्षों में विदेश मंत्रालय की कार्यशैली में दो महत्वपूर्ण बदलाव आए हैं। एक, कि घरेलू विकास के कार्यक्रमों में पहली बार विदेश मंत्रालय अपनी सक्रिय भूमिका निभा रहा है, और दूसरा, विदेशों में बसे हुए भारतीयों की सुरक्षा हमारे दूतावासों की प्राथमिकता बन गई है। भले ही हमारे फ्लैगशिप प्रोग्राम में मेक इन India हो, स्किल India हो, डिजिटल India हो, क्लीन India हो, स्मार्ट सिटीज हो, इन सब में भारत के राजदूत इतने सक्रिय हैं कि यदि केवल आप एक F D I के आंकड़े की तुलना करें तो यू पी ए के तीन अंतिम वर्ष और हमारी सरकार के ये तीन वर्ष, इन दोनों की तुलना में आप पाएंगे कि साढ़े सैंतीस परसेंट बढ़ोतरी F D I में हुई, thirty seven point five percent, this is a record. और केवल वो विदेशी पूंजी निवेश लाने में अपनी भूमिका नहीं निभाते, बल्कि जो प्रोजेक्ट्स तय हो जाते हैं, प्रधानमंत्री जिनके बारे में एम ओ you sign करके आते हैं, हस्ताक्षरित करके आते हैं, उनको अपने उन देशों में भी डेस्टिनेशन कंट्रीज जहां वो कार्यरत हैं और भारत में भी उन संबंधित मंत्रालयों के बीच मेल बैठा करके उसको आगे बढ़ाने का काम करते हैं।